हेलो एवरिवन नमस्ते वेलकम टू माई चैनल यह मेरा फर्स्ट टाइम है जब मैं बाइफेस अपना यूट्यूब पे कोई वीडियो डाल रहे हूँ कोलेज में जैसे सेमिनार होते थे वैसी फिलिग वा रहे है आज भी परपल जो ओनलाइन साइट है उससे मैंने कुछ प्रोड़क्स मंगवाए थे उनका रिव्यू करने वाली हूँ यह छोटे से डबे में मैंने शॉपिंग करी है यह प्रोड़क्स वैसे तो मैंने बहुत पहले ही मंगवा लिये थे बट अभी परपल ओनलाइन साइट पर क्योंकि सेल आने वाली है तो आई थोट कि मुझे इसका ही रिव्यू बना लेना चाहिए तो आए देख लेते हैं सारे प्रोड़क्स कैसे हैं यह इस टाइब से पेकेजिंग होके आये थे ताकि हमारे जो प्रोड़क्स से उनको कोई लुकसान नहीं पहुंचे आईए एक फर्स्ट प्रोड़क्त की बात कर लेते हैं यह फर्स्ट प्रोड़क्त कामा आडिनवेत का रोज़वाटर है क्योंकि मैं रोज़वाटर की बहुत बड़ी फैन हूँ इसलिए मैंने यह मंगवा लिया था जैसे यह थोड़ा सा प्राइसी है पट मैंने इसके विज्यू सुनेते तो मुझे पता लगा था कि यह बहुत ही अच्छा है और बहुत ही अच्छा वर्क भी करता है बट क्योंकि मैं गर्मी में इसको बहुत ही ज्यादा यूज करती हूँ क्योंकि इससे एकदम रिफ्रेशिंग लगता है तो मैंने उसके साथ ही एक यह डाबार गुलाबारी भी मंगवा लिया था क्योंकि यह प्राइस ही है तो मैं इसको रोज तो नहीं डाला सकती इसलिए मैंने यह मंगवा लिया था यह किसी और साइट से मंगवाया है यह मैंने 50 ml की बोटल मंगवाई थी सो देट आइकेंट ट्राइ कि यह कैसा वर्क कर रहा है इसकी जो पेकेजिंग आई उसमें अगेन वापिस यहाँ पर टेप अगेरर लगी हुई है ताइकि कोई भी लिकेज ना हो ऐसा इन्होंने क्लेम किया है कि यह हाइडरेट करता है इसकिन को ओवर्पावरिंग तो नहीं है और इसका एप्लिकेशन कैसा है कि हम इसको इजीली यूज़ कर पा रहे हैं या नहीं मैंने जब इसको स्प्रे करके देखा तो इवनली स्प्रेड तो हो रहा है एक बार में नहीं आया पर सेकिंड बार में यह आ गया था इसकी जो फ्रेग्रेंस है वो बहुत अच्छी है बट ओवर्पावरिंग नहीं है यह बहुत अच्छा लगा मुझे और जब मैंने इसको स्प्रे किया था और उसके बाद यूज़ किया तो यह इवनली स्प्रेड हुआ और मुझे कुछ भी स्टिकिनेस नहीं लगी यह हाइड़ेट तो करता है बट कितने टाइम तक यह हाइडरेट करेगा इसको लॉग ताइम यूज़ करके ही पता चलेगा और यह पोर्ष को टैट करता है यानि यह भी लॉग ताइम तक यूज़ करके ही पता चलेगा So I will surely provide you compare between the Golabari and this one यहाँ पर Pure Rose Water है, Made in India है, Face and Body Mist है यह लिखा हुआ है और पीछे की साइड लिखा हुआ है सारे ingredients अगर जो भी नो ने शो किये है And other relevant information about the same First impression is good but long time तक यूज करके ही बता पाऊंगी कि Whether it is worthy or not यह जो second product है यह मैंने पता नहीं क्यों मंगवा लिया था मुझे लगा था कि शायद में makeup सीखती, makeup queen मंग जाओंगी But मेरा ऐसा कुछ भी नहीं हुआ मैंने बिल्कुल भी makeup नहीं सिखा Even I tried but फिर भी नहीं हो पाया वो अभी पर वो नहीं हो पाया क्योंकि situations ऐसी नहीं बनी थी और टाइम भी इतना नहीं मिल पा रहा यह second product beauty blender है यह सबसे सस्ता और जो अच्छी quality में मुझे मिल रहा था वो ही मैंने पिक कर लिया था और इसके reviews भी अच्छे थे इस पर सारी information दे रखी है कि यह कहां कहां यूज हो सकता है और किस तरह सी use कर सकते हैं यहां पर सारी information country of origin etc दे रखी है इसको how to use भी बता रखा है कि पानी में पहले इसको डूबाना होता है और फिर कैसे इसको use करते हैं आईए इसको open करके देख लेते हैं कि यह किस तरह से लुखा रहा है यहां पर एक plastic का एक और packet था वो मुझसे थोड़ा मिस हो गया तो मैं दिखा नहीं पाऊँगी कलरी अपने हिसाब से बेचते हैं मुझे purple मिला पर मुझे कुछ issue नहीं हुआ यह एक साइट से flat और एक साइट से curve लिये हुए है इससे हमारे जो face के large area है उनको भी cover कर लेगा और जो narrow area है उनको भी cover कर लेगा इस sponge लग रहा है एस पर में यह ठीक लग रहा है as a first impression अभी मैंने इसको use करके नहीं देखा है क्योंकि इसको पानी में डूबो के और फिर ढंग से देखना पड़ेगा कि यह किस तरह से use आ रहा है but first impression मेरे को अच्छा लग रहा है I hope कि यह मेरा छोटा सा purple hole आपको अच्छा लगा हो अगर थोड़ा सा भी यह आपके काम आया हो और relevant लगा हो तो please इसे like कीजिए मेरे channel को subscribe कीजिए ज़रूरत में ही shopping करें safe रहे, take care, bye यह मेरा फर्स्ट वीडियो है जो कि मैने बाइफेस डाला है तो आपको कुछ भी अगर इसमें चेंजिस लगते है या कुछ सजेशन देना हो तो please comment section में डाल देना I think मेरे efforts को ध्यान रखते हुए आप comment कहना बाई